नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे General Science के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो HPSSC Hamirpur board ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 111 में बोला गया है कि the instrument measuring the intensity of sound is called. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्वनि की तीव्रता नापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 111 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ऑडियोमीटर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Instrument measuring the intensity of sound is called audiometer. तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं हम एनीमोमीटर जो होता है वो एनीमोमीटर भी आपसे पूछ सकते हैं। तो एनीमोमीटर जो होता है ये मेजर करता है force and velocity of wind and directions. Anemometer क्या मेजर करता है? ये करता है आपका force and velocity of wind and direction. उसके बाद बात करते हैं अल्टीमीटर जो है वो अल्टीमीटर जो होता है अल्टीमीटर मेज, मेज़र करता है एल्टीट्यूड। क्या करता है ये? एल्टीट्यूड को मेज़र करता है, यूज्ड इन एयरक्राफ्ट में, एयरक्राफ्ट में इसका यूज़ होता है। और एनीमोमीटर जो होता है वो एनीमोमीटर आपका मेज़र करता है force and velocity of wind and direction. आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि जो सोनोमीटर होता है वो क्या मेज़र करता है, ये आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन नंबर 112 में बोला गया है कि a concave lens is also known as. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक अवतल लेंस को ये भी कहते हैं, a concave lens is also known as. तो क्वेश्चन नंबर 112 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, a concave lens is also known as diverging lens. Concave lens को डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं, अपसारी लेंस भी कहते हैं। अब बात करते हैं कनकेव लेंस और कन्वेक्स लेंस के बारे में। जो लेंस आपको पता होगा, when a when a lens is thicker at the middle, अगर कोई लेंस बीच से मोटा है then at then at the edges it is called convex lens. तो कन कनकेव लेंस कौन सा होता है? कनकेव लेंस आपका जो लेंस जो बीच से मोटा होता है, थिकर होता है, then at the edges it is called convex lens. और कन्वेक्स लेंस को डाइवर कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया था कि कनकेव लेंस को और क्या कहते हैं? कनकेव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं। और कन्वेक्स लेंस अगर यहाँ पे पूछा होता तो कन्वर कन्वेक्स लेंस को क्या बोलते हैं? कन्वेक्स कन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं। ये आपने याद रखना है। जब बात करेंगे कन्वेक्स लेंस की तो convex lens is also known as converging lens. तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एक एक concave lens is also known as diverging diverging lens. Question number 113 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 में बोला गया है कि the source of solar energies, तो सौर ऊर्जा का स्रोत है, आपने बताना है सोर्स ऑफ सोलर एनर्जीज। तो क्वेश्चन नंबर 113 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है इस क्वेश्चन का, नाभिकीय संलयन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है the source of solar energy is nuclear fusion. Question number 114 में बोला गया कि which is which is most elastic, कौन सर्वाधिक प्रत्यास्थ यानी कि लचीला है। तो इलास्टिक कौन सा है इसमें, इस, इसमें क्वेश्चन नंबर 114 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, स्टील जो है वो सबसे ज़्यादा इलास्टिक है इन चारों में से। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, steel, steel is most elastic, steel जो है वो लचीला है, सर्वाधिक लचीला है। क्वेश्चन नंबर 115 पे चलते हैं। सन हीट्स अर्थ बाय, सूर्य पृथ्वी को इसके द्वारा ऊष्मा देता है। सूर्य पृथ्वी को किसके द्वारा ऊष्मा देता है? सन हीट्स अर्थ बाय, तो ये किससे देता है? क्वेश्चन नंबर 115 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, रेडिएशन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, sun heats earth by radiation. सूर्य जो पृथ्वी को ऊष्मा देता है वो विकिरण द्वारा देता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 116 पे चलते हैं। Which is the synthetic polymer, कौन सा संश्लेषित, संश्लेषित पॉलीमर है? सिंथेटिक पॉलीमर कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 116 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, नाइलॉन जो है, नाइलॉन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, nylon is a synthetic polymer. तो फ्रेंड्स मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आपने इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं, क्योंकि ये रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चन जो है वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। क्वेश्चन नंबर 117 में बोला गया कि the highest calorific value is provided by which of the following fuels. निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन सर्वाधिक कैलोरीफिक मूल्य प्रदान करता है? तो highest calorific value is provided by which of the following fuels, कौन सा फ्यूल जो है वो सबसे ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू प्रदान करता है? क्वेश्चन नंबर 117 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नेचुरल गैस जो है, नेचुरल गैस प्राकृतिक गैस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू प्रोवाइड करता है जो नेचुरल गैस है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 118 में बोला गया कि solid carbon dioxide is called, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहलाता है। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को क्या, क्या कहते हैं? ड्राई आइस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, solid carbon dioxide is called dry ice. ठोस कार्बन डाइऑक्साइड शुष्क बर्फ कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 119 में बोला गया कि एपीकल्चर इज एसोसिएटेड विद, तो apiculture is associated with, apiculture जो एसोसिएटेड है वो हनी बी से है, मधुमक्खी से है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, apiculture rearing of honey bee और फॉर हनी। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, एपीकल्चर जो है वो एसोसिएटेड है किससे? हनी बी से, मधुमक्खी से। क्वेश्चन नंबर 120 में बोला गया है कि sleeping sickness is caused due to the bite of, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसके काटने से निद्रा रोग होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, sleeping sickness is caused due to the bite of. तो क्वेश्चन नंबर 120 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ दीज जो है, इनमें से कोई नहीं जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 121 में बोला गया कि which is the flightless bird, कौन सा उड्डयन विहीन पक्षी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which is the flightless, flightless bird कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 121 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ईमू जो है। ईमू जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ये एक फ्लाइटलेस बर्ड है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 122 में बोला गया कि fats in human body is stored in, तो मानव शरीर में वसा जो है वो संग्रहित होता है, कहाँ पर स्टोर होता है? क्वेश्चन नंबर 122 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आप, आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि जो फैट है वो ह्यूमन बॉडी में कहाँ स्टोर करता है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि फैट जो है वो ह्यूमन बॉडी में कहाँ पर स्टोर करता है। क्वेश्चन नंबर 123 में बोला गया कि the glucose level in the blood is controlled by, तो रक्त में जो शर्करा ग्लूकोज का स्तर नियंत्रण होता है वो किसके तो कौन करता है? The glucose level in the human blood is controlled by, तो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 123 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, इंसुलिन जो है, इंसुलिन द्वारा जो रक्त में जो ग्लूकोज का स्तर जो है वो नियंत्रण होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 124 में बोला गया कि the excess of water in in body result in, तो शरीर में जल की अधिक मात्रा से क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Excess of water in body is result in, तो क्वेश्चन नंबर 124 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, एडीमा जो है, शोफ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। शरीर में जल की अधिक मात्रा से क्या होता है? शोफ होता है, एडीमा होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, which is a contagious disease, कौन सा संसर्गजन्य रोग है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कंटाजियस डिजीज़ कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 125 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, डिप्थीरिया जो है। डिप्थीरिया जो है वो एक संसर्गजन्य रोग है, कंटाजियस डिजीज़ है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं जो वे, वेरी वेरी जो रोग है वो किसकी कमी से होता है, ये भी आपसे पूछ सकते हैं। तो वेरी वेरी जो रोग है ये आपका विटामिन बी की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? वेरी वेरी जो होता है वो विटामिन बी की, विटामिन बी वन की कमी से होता है। ये भी आपने याद रखना है, विटामिन बी वन की कमी से वेरी वेरी जो रोग है वो होता है। अब बात करते हैं विटामिन बी वन का जो केमिकल नेम है वो क्या है? वो थायामीन है। विटामिन बी बी का केमिकल नेम क्या है? थायामीन है। और बेरी बेरी से रोग होता है। तो सोर्सेज क्या है? ग्राउंड नट हो गया, ड्राइड चिली हो गया, पल्सेस होगी, लीवर, एग, वेजिटेबल्स एटसेट्रा जो है वो विटामिन बी वन के सोर्सेस हैं। उसके बाद हम बात करते हैं स्कर्वी जो है। स्कर्वी जो रोग है आपको पता होगा ये विटामिन सी की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? ये विटामिन सी की कमी से होता है। और विटामिन सी का जो केमिकल नेम है वो क्या है? वो एस्कॉर्बिक एसिड है। तो ऑप्शन नंबर डी इस सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जो कंटेजियस डिजीज़ है, संसर्गजन्य रोग जो है वो डिप्थीरिया है। आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि जो पेलाग्रा है वो कौन डिजीज़ के बारे में आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि किसकी ये कमी से होता है या कौन सा इफेक्टेड ऑर्गन है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि पेलाग्रा जो है वो कौन सा डिजीज़ है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। डिप्थीरिया जो है वो आपका एक कंटाजियस डिजीज़ है, संसर्गजन्य रोग है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो है HPSSC हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्ले लिस्ट बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग हंड्रेड प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी जो आपको तैयारी करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।